जानबूझ करके समाजवादी पार्टी के जो वोटर हैं उनका वोट डिलीट कर दिया गया।
INDIA गठबंधन के लिए सबसे बड़ी खबर है, लेकिन उससे पहले बीजेपी 24/7 चुनाव की तैयारी करती है। सोचिए, अखिलेश यादव ने कल कहा था कि 22 जनवरी को चुनाव आयोग जो है वो लिस्ट जारी करेगा वोटर लिस्ट का, और उसमें गड़बड़ी की खबरें सामने आ सकती है। और आज फिर उन्हें ट्वीट किया है कि सपा के समर्थकों के नाम काटे जा रहे हैं या बूथ बदले जा रहे हैं। ये बहुत महीन और बारीक तैयारी है जिसका आरोप अखिलेश यादव ने लगाया है। चुनाव आयोग का कहना है कि ईवीएम बिल्कुल सुरक्षित है। वहीं वामन मेश्राम ने ऐलान किया है कि वो विरोध करेंगे। वहीं BSP सुप्रीमो mayawati की लगभग एंट्री तय है INDIA गठबंधन में। नमस्कार, मैं shambhu kumar Singh और आप देख रहे हैं national dastak. सबसे बड़ी खबर और चौंकाने वाली खबर है, BSP सुप्रीमो mayawati लगभग तय हो चुका है कि INDIA गठबंधन में आएंगी और समाजवादी पार्टी ने भी इसके लिए लगभग कमर कस लिया है। वो तमाम समाजवादी पार्टी के सवर्ण नेता या सब BSP के सवर्ण नेता जो इस गठबंधन को नहीं होना देना चाहते हैं, उनको ये वीडियो सुनाइए। सोचिए, मान लीजिए मान लीजिए समाजवादी पार्टी 60 सीटों पर चुनाव लड़ती है और BSP के साथ गठबंधन में नहीं आती है। BSP जो है वो अकेले चुनाव लड़ती है या छोटे-छोटे कुछ दलों के साथ वो गठबंधन करके लड़ती है, मुकाबला ट्रायंगुलर होगा, तो क्या समाजवादी पार्टी सीटें निकाल पाएंगी? क्या BSP जीत पाएगी? नहीं, बीजेपी आराम से 75 से 70 से 75 सीटें जीत लेंगी। अब मान लीजिए BSP 80 सीटों पर चुनाव लड़ती है अकेले, कितने सीटें जीत पाएंगी? विधानसभा में क्या हालत हुई थी? अब कल्पना कीजिए कि 80 सीटें हैं और BSP समाजवादी पार्टी 30-30 सीट पर भी चुनाव, मान लीजिए 40 सीट पर और 40 सीट पर भी चुनाव लड़ती है और 10-10 सीट दोनों पार्टियां अपने कोटे से आरएलडी को, चंद्रशेखर आजाद को, अनुप्रिया है तो उनको, पल्लवी पटेल को, निषाद जी को, तमाम रीजनल फोर्सेस को देती है, तो जीत की कितनी संभावना होगी? राजभर को भी अगर 5 सीटें दे दी जाए। सोचिए, हमारे नेता या तो नासमझ है या सचमुच में घमंडिया है। स्ट्राइक 30 सीट जीतने की संभावना तब बढ़ जाएगी जब गठबंधन में चुनाव होगा। अरे आप 500 सीट पर चुनाव लड़ लो और चुनाव ही न जीतो तो क्या फायदा? अगर सपा, बसपा, आरएलडी, कांग्रेस ये सब एक साथ चुनाव मिलकर लड़ते हैं तो कम से कम 70 सीटों पर कब्जा जमा सकते हैं और 70 का ही तो 30 का ही तो बढ़त है बीजेपी को। यूपी से ही सत्ता से बाहर हो जाएगी बीजेपी। और लालू यादव का जो फॉर्मूला है कि बड़े राज्यों में 10 और छोटे राज्यों में 5 सीट हराना है, इसके बाद बीजेपी का पत्ता साफ हो जाएगा। 30 सीट बहुमत से ज्यादा है बीजेपी को, 50 पर भी, 40 पर भी सिमट गई तो स-, 240 पर भी सरकार नहीं बनेगी।
तो सोचिए, सबसे बड़ी खबर है जो सोशल मीडिया पर वायरल है। और उसके बाद सोचिए, मैं आपको बिहार ले चलता हूं। बिहार में नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव, नीतीश कुमार बीजेपी और एलजेपी के गठबंधन में चुनाव हुआ था। छह सीटें एलजेपी ने जीती थी, सत्रह सत्रह सीटें नीतीश कुमार और बीजेपी ने जीती थी। इस बार आरजेडी जेडीयू गठबंधन करके चुनाव लड़ रही है तो सत्रह सीटें बीजेपी जीती है, तो अगर दस भी जीत ले तो सात कम हो जाएगा, जिसकी संभावना बहुत कम है। सात सीटें, पांच सीटें बीजेपी जीत जाए तो बड़ी बात होगी, तो वहां से उसकी दस सीटें कम हो रही है। महाराष्ट्र में उसने शिवसेना को छोड़ दीजिए तो आधी सीटें जीती थी, आधा सीट तो वहां महाराष्ट्र से कम हो रहा है। वहां भी हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, कर्नाटक, इन सब में हंड्रेड परसेंट सीटें जीती थी बीजेपी ने। क्या ये हंड्रेड परसेंट स्कोर कर लेंगे अगर INDIA गठबंधन चुनाव लड़ेगा एक के बदले एक? बंगाल में भी इनकी सीटें कम सकती है, पंजाब में भी कम सकती है। मैं फिर कह रहा हूं, बीजेपी के पास अब खोने के लिए बचा, उसके पास पाने के लिए कौन सा राज्य है? उनके पास पाने के लिए है उड़ीसा। उड़ीसा में कितनी सीटें हैं? उड़ीसा में अगर सारी सीटें भी नवीन पटनायक जीतते हैं और बीजेपी का समर्थन कर देते हैं, जगन मोहन रेड्डी भी सारी सीटें नहीं जीत पाएंगे, उनकी बहन ने बगावत कर दिया है। तेलंगाना बीजेपी अच्छा करेगी, कर्नाटक में बीजेपी को जीता हुआ सीट नुकसान होगा। तो समझिए 2024 का चुनाव टीवी अखबार जो आपको दिखा रहा है वैसा है नहीं। और 70, 75 या 60 सीटों का, 50 सीटों का जो डैमेज है यूपी का, अगर सपा, बसपा, कांग्रेस, आरएलडी, मैं फिर कह रहा हूं, अगर ये सारे INDIA गठबंधन वाले नेता ईमानदार हैं, उनको लगता है कि बीजेपी आएगी तो संविधान खत्म हो जाएगा या लोकतंत्र खत्म हो जाएगा, तो ये लोग यूपी में ही क्यों नहीं, बाकी किसी राज्य में गठबंधन न करें, यूपी में ही ये सब एक साथ लड़ने मिलके, सपा, बसपा, आरजेडी नहीं अगर ऐसा करते हैं तो समझिए लोग झूठ बोल रहे हैं, इनकी अपनी महत्वाकांक्षा बहुत अलग है। और सही कहते हैं नरेंद्र मोदी घमंडिया। आप सोचिए, कर्नाटक में बीजेपी चुनाव हारी और जेडीएस से अगले ही दिन गठबंधन कर लिया। आप कल्पना कीजिए, यह होती है फ्लेक्सिबिलिटी। सोचिए, मैं फिर कह रहा हूं, पचास सीटों का अगर बीजेपी को यूपी में नुकसान होता है, अगर बीस सीटों का बिहार में नुकसान होता है, तो सत्तर सीट तो ऐसे ही चला गया। झारखंड में भी शानदार किया था, तो बिहार, झारखंड, राजस्थान, मध्य प्रदेश, मान लिए राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में अगर पांच पांच सीटों का नुकसान, नीतीश कुमार ने क्या किया, बीजेपी का सौ सीट कम करना है बस। वो तो, तो सोचिए, ये तमाम विपक्षी दल अपनी अगर सीटों की शेयरिंग छोड़ के ये लोग स्ट्राइक रेट देखें, अगर बंगाल में लेफ्ट और कांग्रेस नहीं लड़ती है चुनाव तो क्या दिक्कत है, ममता को जीतने दीजिए, ममता तो बीजेपी में जाएंगी नहीं। लेकिन नहीं, कांग्रेस को तो हर जगह टांग अड़ानी है। और mayawati जी के गठबंधन आने से, आने से कांग्रेस को तमाम राज्यों में फायदा होगा। सपा, समाजवादी पार्टी को भी जो लोग बहका रहे होंगे कि सत्तर साठ पर लड़ो भैया, समाजवादी पार्टी साठ ही कह रही है कि हम लड़ेंगे, अरे अकेले साठ लड़ोगे तो जीतोगे कितना?
इसका मतलब नजर रखिए, INDIA गठबंधन में जो BSP का एंट्री का विरोध करे या गठबंधन से बाहर निकले, वही बीजेपी की असली बी टीम है। गठबंधन में ओवैसी और mayawati जी को लाना चाहिए और तमाम विपक्षी दल अगर एक साथ नहीं लड़ते हैं तो समझिए कि कौन बीजेपी को फायदा पहुंचा रहा है। मैं फिर इसलिए कह रहा हूं, ये बहुत ही क्रूशियल चुनाव है। सब कुछ दूध का दूध और पानी का पानी है। पश्चिम बंगाल में अगर ममता बनर्जी दो सीट दे रही है कांग्रेस को तो क्या दिक्कत है भाई? आपका तो एक ही सीट है अभी, लेफ्ट को वहां सीट ही नहीं है, तो आपको सीट चाहिए क्यों? अगर आपको इतना डर है, जहां जहां लेफ्ट मजबूत है वहां, जो पार्टी जहां मजबूत है वहां लड़े तो नहीं। कांग्रेस की सबसे बड़ी धूर्तता है, कांग्रेस INDIA गठबंधन को तोड़ रही है। उसकी कोशिश है कि उसको हर जगह सीट मिलनी चाहिए, क्योंकि उसके मन में पाप है। उसके लिए प्रधानमंत्री पद का लालसा इतना बड़ा है। वहीं आरजेडी जेडीयू में लगभग गठबंधन हो चुका है। नीतीश कुमार अब बीजेपी के साथ तो नहीं जाएंगे। यूपी में सपा, बसपा, आरएलडी, कांग्रेस, अगर एक और कांग्रेस को दो सीट के अलावा क्यों चाहिए? <clears throat> आपके पास दर्जन भर राज्य है ना, पूरा साउथ है, हिंदी पट्टी में राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ है, वहां कोई तो लड़ने नहीं जा रहा है, एक एक दो दो सीट दीजिए। तो सोचिए कांग्रेस की महत्वाकांक्षा कितनी बड़ी है। और अखिलेश जी को भी समझना पड़ेगा कि आपको आप अगर आप अकेले चुनाव लड़के तीस सीट नहीं जीत सकते हैं अखिलेश जी, लेकिन अगर गठबंधन में आप चुनाव लड़ते हैं तो आपकी संभावना बनती है। mayawati जी भी अकेले चुनाव लड़के तीस सीटें नहीं जीत सकती हैं, लेकिन अगर गठबंधन में चुनाव लड़ती हैं तो संभावना बनती है। और कांग्रेस भी राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ नहीं जीत सकता अगर उसको यूपी में भी सीट चाहिए और वहां भी चाहिए। तो सोचिए ये लोग कितने कॉम्प्लेक्स है। एक मिनट की बैठक थी ये। कांग्रेस को यूपी छोड़ना चाहिए, बिहार छोड़ना चाहिए, समाजवादी पार्टी, जेडीयू, आरजेडी को मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ छोड़ना चाहिए, दक्षिण के भारत छोड़ना चाहिए, कांग्रेस को डीएम के तमिलनाडु छोड़ना चाहिए, वो केरल में केरल को लेफ्ट के हवाले कर दीजिए, वहां भी छोड़ दो। उसके बाद भी सौ सीटें तो कांग्रेस जीत सकती है, सबसे बड़ी पार्टी रहेगी। मैं फिर कह रहा हूं, किसी भी पार्टी का जो सवर्ण नेता है, जो स्लीपर सेल है आरएसएस का, चाहे वो सपा का हो, बसपा का हो, आरजेडी का हो, जेडीयू का हो, कांग्रेस का हो, या ममता हो या अरविंद हो, ये सब नहीं चाहते हैं कि बीजेपी जाए। ये दरअसल आरएसएस के स्लीपर सेल है, ये चाहते हैं कि या तो हम सत्ता में आए या बीजेपी रहे। दलित पिछड़े आदिवासी की लीडरशिप वाली पार्टियां तो बिल्कुल नहीं आनी चाहिए। और मैं फिर कह रहा हूं, अगर दलित समाज की पार्टी, बहुजन समाज वाली पार्टियों को सपा, बसपा, आरजेडी, जेडीयू को जीतना है तो दो फॉर्मूला अपनाए।
सवर्ण पार्टियां ममता अरविंद तो देंगे ही सवर्णों को टिकट, अभी अरविंद को चुनना पड़ा तो तीनों राज्यसभा सवर्ण है। अगर बहुजन दल वाली जेएमएम, जेडीयू, आरजेडी, सपा, बसपा, ये लोग सवर्णों को जो टिकट देते हैं वो टिकट एससी, एसटी, ओबीसी अल्पसंख्यक समाज को दें और एक भी सवर्ण को टिकट ना दे तो इनकी संभावना ज्यादा रहेगी, जैसे बीजेपी एक भी मुसलमान को टिकट नहीं देती। और साथ में ऐसे नेताओं को सड़क पर उतारे, ऐसे नेताओं को टिकट दे जिन्होंने पब्लिक के लिए, सोशल जस्टिस के लिए काम किया है, जेल गए हैं। ओवैसी को अगर आपको काटना है, वो गठबंधन में नहीं आते हैं, तो उमर खालिद, शरजील इमाम, खालिद सैफी, मीरान हैदर को टिकट दीजिए, जेल से चुनाव जीतेंगे लोग और पूरा देश का मुसलमान वोट करेगा। लक्ष्मण यादव, डॉक्टर रितु, रतन लाल, दिलीप मंडल जैसे लोगों को भी चुनाव लड़ाइए, उन तमाम लोगों को चुनाव लड़ाइए और नेताओं में चंद्रशेखर को लड़ाइए, स्वामी प्रसाद मौर्य को लड़ाइए, फतेह बहादुर को लड़ाइए, फतेह बहादुर सिंह जो विधायक हैं आरजेडी के, लोकेंद्र गुर्जर को लड़ाइए जिन्होंने सुप्रीम कोर्ट में तहलका मचा दिया था, सतीश को, तमाम बहुजन समाज के उन नेताओं को, विधायकों को लड़ाइए, राजेंद्र पाल गौतम को लड़ाइए। ये वो नेता हैं जिन्होंने इस देश के बहुजनों को एकजुट किया है और टूट के इतना भी अगर आप नहीं समझ सकते हैं तब आप मोदी जी को नहीं हरा सकते हैं, क्योंकि नरेंद्र मोदी ने 40 साल सड़कों की खाक छानी है। वो धर्म की भी राजनीति कर रहे हैं, वो कास्ट इक्वेशन की भी राजनीति कर रहे हैं, बस सोशल जस्टिस पर वो मार खा रहे हैं। और इसलिए मैं कह रहा हूं आरएसएस बड़ा निगेटिव पॉइंट है मोदी के लिए। अगर आरएसएस के साथ नरेंद्र मोदी नहीं होते तो नरेंद्र मोदी चुनाव नहीं हारते। और मुद्दा बनाइए सरकारी नौकरी, प्राइवेटाइजेशन में रिजर्वेशन और मीडिया में आरक्षण का प्रावधान का मुद्दा बनाइए। ये चुनाव खुलकर लड़ना पड़ेगा। दलित, पिछड़े, आदिवासी, बहुजन नेताओं को, किसान नेताओं को एकजुट होना पड़ेगा अपने संवैधानिक अधिकारों के लिए और आपस में मिलकर लड़ना होगा, नहीं तो बाद में मत कहना कि बताया नहीं था। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SCRIBE करने के लिए रेड कलर के SCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।